स्वागत आपका हमारी चैनल निच्रल टिप्स हिंदी में गाइज, 40 साल की एज में चेहरे पर जाईया आ गई हैं, दाग धब्बे हो गई हैं चेहरे पर से गुलोख खत्म हो गया है, चेहरे की रंगत खराब हो गई है तो आज जो टिप्स शेयर करूँगी उसे अपना कर, कुछ बातों को फॉलो करके डेली इन हरेलू नुस्खों से जाईं काले धब्बे को दूर किया जा सकता है सबसे पहले, सबसे पहले मैं यही आप लोगों से कहूंगी कि अपनी डाइट पर खाश नज़र रखें हमारे खानपान का असर सीधा हमारे डाइजेशन पर पड़ता है, अगर आपका रूटीन सही नहीं है, तो अपना रूटीन बेहतर बनाए सबसे पहले नीद पर ध्यान दे, सही समय पर सूने की आदर डाले, सुबह चल्दी उठे, एकसरसाइस करे, मेडिटेशन करे इससे आपको बहुत सुकून मिलेगा, टेंशन फिरी रहे, टेंशन का असर हमारे दिल दिमाग पर बहुत पुरा पड़ता है, जंक फूट के शौकीन है, तो जंक फूट से दोरी पना ले घर का खाना खाएं, हरी साग, सबसी और फल को अपनी टाइट में शामिल करें, है पी रहे, हो मेड़ फेश पैक बनाए और चेहरे पर अपलाई करें रेगुलर थोड़े दिनों के अंदर ही चेहरे पर गलो आना शुरू हो जाएगा, दाग धब्बे कम होने लगेंगे दस मिनट बाद हलके हाथों से मसाज करते हुए चेहरी की कंदगी को हटा दे जाएं, नीबो चेहरे पर जमे कंदगी को हटा देगा, इसके इंसाफ हो जाएगी अब करना क्या है, गाइस गुलाब पाउडर में, गुलाब जल मिलाकर मिक्स करें, पेष्ट बनाएं, चेहरे पर इसी पेष्ट को अपलाई करें, आधा घंटा बात गुन-गुने पानी से चेहरी को थो लें रात में सोने से पहले चेहरी पर चैतून के तेल या नारियल के तेल से मालिश करें, मालिश करने से बलट का शर्कुलेशन बेहतर होगा, और मालिश करें और सो जाएं, सुबा कुन-कुने पानी से चेहरी को थो लें एलोवेरा अपने घरों में जरूर लगाए एलोवेरा जिल चेहरे पर गर्दन पर और हाथों पर लगाए इसकी सौफ्ट हो जाएगी और रग निखर जाएगा लगातार इस टिप्स को करते रहें फिर देखिए आपका चेहरा किस तरह से चमकतार नजर आने लगेगा चेहरे से जुर्या काईब होने लगेंगी दाग धबे दूर हो जाएंगे अच्छा महसूस करेंगी हाँ एक बात का ध्यान रखें पानी छे साथ किलास जरूर पिएं इसकीन हाइटरेट रहेगी अच्छा माइस्टराइजर क्रीम का यूस करें ड्राइ इसकीन सौफ्ट रहे की बाहर जाने पर या घर में सन इस्क्रीन लोशन जरूर लगाएं आज बस इतना ही आगे और भी वीडियो पाने के लिए हमारी चैनल नेचरल टिपस हिंदी को सब्सक्राइब करें लाइक करें वीडियो को और विल आइकन को टच कर दें वीडियो अपलोड होते ही आप तक पहुचता रहेका थेंक्स फूर वाचिंग